हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki rasoi में। देखिएगा आज हम Meetha Achar बनाने जा रहे हैं जो कि पाँच से छः साल तक ख़राब नहीं होने वाला बिल्कुल। अगर आप इस तरह से हमारी मम्मी की तरह से रखते हैं तो देखिए मम्मी हमारी अमिया छील रही हैं, तो आप इसमें कोई भी अमिया ले सकती हैं, देसी दशहरी कैसी भी कच्ची अमिया लेनी है। तो आप देख सकते हैं बच्चा कितना मस्ती कर रहा है क्योंकि मम्मी को अभी नहीं पता है कि ये वीडियो बन रही है हमारी। तो ये अचार बहुत अच्छे तरीके से रखती हैं जो कि आपका नहीं बिल्कुल ख़राब होगा और कोई प्रिजर्वेटिव चीज़ें भी नहीं डालेंगी जो आपकी हेल्थ को नुकसान करें। तो देख सकती हैं छील रही हैं, ये पाँच किलो अम्बिया हैं, तो सारा छील लेती हैं, फिर मिलती हैं, दिखाते हैं फिर आके आपको। तो ये देखिए, चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए इन्होंने डाल दिया है आ, एक पाव यानी 250 ग्राम तेल डाल दिया है। और अब ये ले लेंगे सौंफ। तो ये सौंफ हमारी 100 ग्राम है क्योंकि Meetha Achar ज़्यादा बना रहे हैं, सौंफ मीठे में बहुत अच्छा स्वाद देती है इस वजह से। तो देखिए ऑयल गर्म हो चुका है, मस्टर्ड ऑयल में ही डालना है, तो ये सौंफ डाल देंगे। देखिए अब उनको पता चल गया था कि हम वीडियो बना रहे हैं, इसलिए अब दिखा के डाल रही हैं। अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी, तो हल्दी भी हम 100 ग्राम के करीब डालेंगे। तो वो अपने अंदाज से डालती हैं, तो हमें पता है वो 100 ग्राम हल्दी डाल रही हैं। ये देखिए इस तरह से जब ऑयल हो जाता है तो धीमी फ्लेम करके उसमें डाल देनी है हल्दी, जिससे हल्दी भी कुक हो जाए अच्छे से। तो एक बात और ध्यान रखें, इसमें पानी की एक भी बूंद नहीं होनी चाहिए। अम्बिया को हमने छील कर धो कर दो घंटे के लिए ऊपर धूप में सुखा दिया था। देखिए दो घंटे से ज़्यादा नहीं सुखाना है आपको, धूप बहुत तेज़ हो रही है इसलिए दो घंटे से ज़्यादा बिल्कुल नहीं सुखाना है। अगर दो घंटे से ज़्यादा सुखा देंगे तो अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए ऑयल तेज़ था, हल्दी हमारी अच्छे से डाल दी मम्मी ने, पक रही है। तो इसमें क्या डालेंगी, अब डाल देंगे आधा लीटर सिरका। तो ये ब्लैक वाला सिरका है जो गाँव देहातों में बनता है, बस वही सिरका लेना है, सिंपल सा। ये सिरका देसी तरीके से बनता है धूप वगैरह में रखकर, तो ये आपकी हेल्थ को बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा, बहुत आसानी से। ये ये सिरका अगर आप गर्मियों में खाते हैं ना तो आपको लू भी नहीं लगती है। तो ये देखिए अब नमक डाल रही हैं, तो नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। आ, तो मम्मी ने अपने अंदाज से डाल दिया है नमक। तो ये नमक कम से कम 250 ग्राम होगा, क्योंकि नमक और टेस्ट अपना बैलेंस करके डालिएगा। और अब आप देख सकती हैं इसमें बॉयल आएगा अच्छे से, गुड़ ऐड करेंगी तो गुड़ पूरा दो किलो इसमें ऐड किया जाएगा। गुड़ भी हमारी हेल्थ के लिए अच्छा होता है, ये देख सकती हैं। तो इस तरह से मम्मी हमारी दो किलो गुड़ ऐड कर रही हैं इसमें। आप गुड़ देखिए इसमें कोई भी चीज़ कम ज़्यादा आप आसानी से कर सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मीठा किसी को बहुत पसंद आता है तो मीठा गुड़ अधिक कर लीजिए। अगर उसमें हल्दी थोड़ा सा डार्क कलर पसंद करते हैं लोग तो हल्दी ज़्यादा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, इसमें कुछ भी नुकसान नहीं होता है। मगर अगर इस रेशियो से बनाएंगे तो आपका कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और कोई भी चीज़ ख़राब नहीं होगी। पाँच से छः साल तक आप बहुत आसानी से इसे रख कर खा सकती हैं, बहुत टेस्टी बनता है अचार। हमारे घर में तो सच पूछिए तो जैम वगैरह है आता ही नहीं है, इसी से सब खाते हैं। जैसे चाट वगैरह में जो चटनी वगैरह यूज़ करी जाती है तो इसका ये जो रसा है बनेगा, जो ग्रेवी जैसी बन जाएगी, वही यूज़ करी जाती है मीठी खटाई के रूप में। वो अलग से टमाटो केचप वगैरह नहीं आता है, क्योंकि बच्चों को भी ये बहुत पसंद आता है हमारे। तो आप देख सकते हैं इसी सिरके में हम गुड़ को मेल्ट कर लेंगे अच्छे से। तो देखिए गाइस एक चीज़ का ध्यान रखें, इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है, तो इसीलिए सिरका हमने आधा लीटर डाला हुआ है। क्यों? क्योंकि हमें गुड़ को मेल्ट करना है। अगर आपको खट्टा कम पसंद है ना तो आप थोड़ा सा कम भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप थोड़ा सा बना कर देखिए, फिर खा कर देखिए। ये इंस्टेंट अचार है हमारा और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता। तो देखिए इस तरह से मिलाते हुए मम्मी हमारी आराम से इसे कुक कर रही हैं। तो गुड़ है मेल्ट कर देंगे। एक बात और, गुड़ को साबुत मत डालिएगा, गुड़ को तोड़ लीजिएगा थोड़ा थोड़ा सा, जिससे कि वो मेल्ट थोड़ी जल्दी हो जाता है, तो प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए अब इसमें बॉयल आएगा अच्छे से और ये गुड़ भी हमारा अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। ये देख सकती हैं बॉयल आना शुरू हो गया है। तो इसको मम्मी बीच बीच में चलाती रहेंगी। तो बड़ा पतीला है तो वो गिरे नहीं, इस वजह से कपड़े से पकड़ लेंगी, जिससे कि गर्म ना लगे हाथ पर। तो इस तरह से तो चलाते चलाते इसे पकाएंगी, क्योंकि अगर आप इसे चलाना छोड़ देंगे ना तो ये तली में चिपक जाएगा। जब तली में चिपक जाता है ना तो महक आने लगती है, इस वजह से तली में ना चिपके इसे बीच बीच में चलाना है। बस जितनी देर आपको ये गुड़ पकने में लगेगा, इससे ज़्यादा देर नहीं लगेगा खाने में इसको। बहुत अमेजिंग सी रेसिपी है। तो देखिए गुड़ हमारा मेल्ट हो चुका है और बॉयल आ चुका है हमारे ग्रेवी में, चटनी में। तो इसमें हम कच्ची अम्बिया जो कटी हुई पड़ी थी उसको हम डाल देंगे। ये देख सकते हैं। देखिए आप अम्बिया जो कच्चा कच्ची कैरी है इसको देखकर ही आप समझ गए होंगे कि ये बिल्कुल भी धूप में बहुत देर नहीं पड़ी रही है, सिर्फ आधा घंटा पड़ी रही है। अब इसे क्या करना है, भर देना है सारा इसमें जितनी भी आ जाए उस हिसाब से, और इसे चलाते भी जाना बीच बीच में, जिससे क्या है अच्छे से अम्बिया मिक्स हो जाए चाशनी में जो बनी हुई है इसकी चाशनी। अब क्या हुआ, इसे इसमें इतनी देर पकाना है, आपको जैसी गली चटनी चाहिए उस हिसाब से, मतलब जितना पकी अम्बिया चाहिए आपको उसी हिसाब से आपको पका लेना है। तो देखिए मिक्स कर दिया, सारी अम्बिया इसमें पाँच किलो की अम्बिया जितनी थी सारी भर देनी है। देखिए ऊपर का छीला ही निकालना है, ऊपर से ज़्यादा कुछ नहीं करना। अब इसमें डाल देंगी मम्मी मिर्च, तो मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से आप ऐड कर सकती हैं, जैसा आपको तीखा पसंद हो, ठीक है। तो इस तरह से मम्मी ने डाल दिया, लगभग 250 ग्राम ही डाला हुआ है तीखा मिर्च। तो अब इसे हम पकाएंगे अच्छे से। तो जब तक पकाएंगे, जब तक इसकी जो कैरी है वो पक ना जाए तब तक हम इसे पका लेना है। ये देखिए मिक्स कर देंगे। देखिए अगर आप ऑयल में ही मिर्च डालते तो मिर्च बहुत सेंसिटिव होती है, बहुत जल्दी जल जाती मिर्च, ठीक है। और इतनी ज़्यादा झा झाग उठती ना कि आप उसमें खड़े नहीं हो पाते किचन में, इस वजह से इसमें मिर्च डाली थी, ठीक है। अब ये चटनी आपकी परमानेंट के लिए हो गई है, पाँच से छः साल आपकी कहीं ख़राब नहीं होने वाली है, क्योंकि इसमें हमने पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। बस ध्यान ये रखना होगा आपको निकालते समय चटनी को कि गीली स्पून या गीले हाथ नहीं ऐड करने, मतलब मॉइस्चर नहीं जाना चाहिए आपका, और ये आपकी ख़राब नहीं होगी। पहले तो पाँच से छः साल तक चलती ही नहीं है, क्यों? क्योंकि बच्चे सारा ख़त्म कर डालते हैं, इतना बच्चों को टेस्टी लगता है। तो अब इस तरह से हम चलाते हुए पका लेंगे।
ये देखिए जो बची थी वो भी इसमें डाल देंगे मिक्स करते हुए, क्योंकि ज़्यादा थी कैरी तो धीरे धीरे से मिक्स करते हुए इसे रखना है। ये देख सकते हैं। अब इसी तरह से इसे छोड़ देंगे। देखिए ढकना भी नहीं है, क्योंकि अगर ढकेंगे ना तो इसमें बन जाएगा पानी, जिसकी वजह से ख़राब हो सकती है कैरी हमारी। तो इसी तरह से हमें करना है। और एक चीज़ बात, बनने के बाद देखिए इसमें थोड़ा सा दिखा नहीं है, छूट गया है हमारा। तो इसमें बनने के बाद ना आपको क्या करना है कि जो कैरी है उनको कपड़े से ढककर रखना है। पूरी तरह से जब ठंडा हो जाए तब इसे भर के रखना है। तो देखिए ऊपर तक आ गया था थोड़ा सा, ये हमारी कुक हो चुकी हैं। तो देखिए मम्मी ने क्या किया था, भर कर डिब्बे में रख दिया है। तो इसे अगर पसंद आए तो please like subscribe and share करिएगा। कुछ भी नहीं करना है, बहुत अच्छे से अमेजिंग सी रेसिपी है हमारी। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।